हलो गाईज दिस इस सिरीज एक्स एक ऐसा गेमिंग चैनल जहां मैं आप सबको गेमिंग स्टोरी हिंदी में एक्स्प्लेंड करता हूँ और आज मैं टेल टेल के द्वारा डेवलोप किये गए दाव वाकिंग डेड सिरीज के सीजन वन की स्टोरी कवर करूँगा तो इस स्टोरी की सुरुआत एक हिस्ट्री टीचर ली एवरिज से होती है जिसने अपनी वाइफ को चीट करते हुए पकड़ा और अपनी वाइफ के बॉइफरेंड का मडर करने के जुरुम में ली गिरफतार हो चुका है और अब गिरफतार हो चुका ली पुलिस ओफिसर के साथ प्रिजन जाने के रास्ते पर है जहां रास्ते में उनके कार की टकर एक वाकर से हो जाती है और उनका एक्सिडेंट हो जाता है और यहां वाकर्ज जॉम्बी से गिरा पाता है और यहां कार क्रेस्ट में ली का एक बुरी तरह जक्मी हो चुका है ली किसी तरह अपनी जान बचा कर सेल्टर की तलास में पास के एक घर पहुंसता है जहां उसकी मुलाकात क्लेमेंटाइन नाम की एक छोटी बच्ची से होती है जो जॉम्बी से बसने के लिए अपने ट्री हाउस में छुपी थी यहां क्लेमें क्लेमेंटाइन अपने पैरेंस के लोटने का इंतिजार कर रही है जो कुछ दिनों के लिए ट्रिप पे सावाना गए थे लिकिन क्लेमेंटाइन के पैरेंस जॉम्बी एटेक में सावाना में मारे जा चुके हैं और इस बात से क्लेमेंटाइन अंजान है यहां और चैर नाम के दो सर्वाइवर्स से मिलते हैं यहां सौन एक काइन हर्टेड और हेलफुल परसन है और सौन ली और क्लेमेंटैन को प्रॉबलम में देखकर उन्हें अपने साथ उसके पिता के फार्म ले जाता है जहां वो जॉम्बी से सेफ रहेंगे सौन के घर पहुँशने पर सौन के पिता हर्सल ग्रीन ली के इंजर्ड लेक पर बेंडेज लगा कर ट्रीट करते हैं और हर्सल के फार्म में राद गुजारने के बाद अगली सुभा ली कैनी नाम के एक आदमी और उसकी फैमिली से मिलता है और अब फार्म में रह रहे सारे लोग पूरे फार्म के चारो तरफ वुडेन बेरियर बना रहे हैं ताकि वो जॉम्बी से सेफ रहें लेकिन तभी कैनी का बेटा डग गलती से सौन के उपर ट्रेक्टर चढ़ा देता है और ट्रेक्टर की आवाद सुनकर जॉम्बी सौन और डग पर हमला कर देते हैं ली सौन को बचाने की कुशिस करता है लेकिन उसकी कुशिस नाकाम रहती है और कैनी ली की मदद करने के वज़ाए अपने बेटे को उठा कर पीछे हट जाता है चिलाने के आवाद सुनकर हरसल अपने सौन के साथ वहाँ आता है लेकिन तब तक देर हो जाती है और सौन मारा जाता है और अपने बेटे को खोनी की वज़े से हरसल गुसे में है क्योंकि कैनी चाहता तो ली की मदद कर सकता था और इस वज़े से हरसल ली के साथ कैनी और उसकी फैमिली को फार्म से भागा देता है और अब ली क्लेमेंटान कैनी और उसकी फैमिली के साथ मिलकर मेकिन जॉर्जिया की तरफ बढ़ता है लेकिन कार का पेट्रल खतम होनी के वज़े से उन्हें बीच रास्ते में रुकना पड़ता है जहां उनका सामना जॉम्बी से होता है लेकिन समय रहते कारली नाम की एक लड़की उन्हें जॉम्बी से बचा कर अपने साथ एक मेडिकल स्टोर ले जाती है जहां कारली अपनी ग्रूप के साथ सर्वाइब कर रही है यहां कारली की ग्रूप लीडर लिली है और लिली कारली और ग्लेन की उपर गुसा होती है क्योंकि वो ऐसे ही किसी अंजान लोगों की मदद नहीं कर सकते और ऐसा करने में बहुत खत्रा है दोनों ग्रूप के बीच इस बात में बहुत होती है कि डग जॉंबी के द्वारा काट लिया गया है और वो इन्फेक्टेड है लेकिन खुस किसमती से डग बिलकुल ठीक है और इस दोरान मेडिकल स्टोर के बातरूम से एक जॉंबी आ जाता है जिसे कारली सूट कर देती है और गन सोट की आवाद सुनकर कई सारे जॉंबीज वहां आने लगते हैं लेकिन लखिली कुछ दूर हुए धमाके की वज़े से सारे जॉंबीज वापस लौट जाते हैं और आसपास हो रहे हाथसों को देखकर लिली के पिता लेरी को हर्ट अटेक आ जाता है और उन्हें जल्द ही मेडिसिन की जरूरत है लेकिन फार्मेसी लौक है और चाबे उनके पास नहीं है और अब उन्हें दो चीजों की जरूरत है पहला नैट्रो ग्लिसरिन पिल्स जिसकी जरूरत लिली के पिता को है और दूसरा पैटरोल ताकि वो जोर्जिया से दूर किसी सेव जगा जा सके ग्लैन नाम का एक मेंबर डिसाइड करता है कि वो पास के एक मोटेल जाकर जरूरी समान और पैटरोल लेकर आएगा और इस दौरान ली उस रूम की चाबी ढूंडेगा जहां मेडिसिन रखा है और बाकी के लोग आसपास नजर रखेंगे यहां हमें पता चलता है कि जिस मेडिकल स्टोर में फिलहाल सब रुके हैं वो ली के पैरन्स का है जो ली के पिता और भाई मिलकर चलाते थे और यहां ली को अपनी फैमिली फोटो मिलती है और सायद ली की फैमिली मारी जा चुकी है यहां काडली को ली और उसके पास्ट के बार में पता है और यह भी कि मेडिकल स्टोर उसके पैरन्स का है लेकिन काडली डिसाइड करती है कि वो इस बात को सीक्रेट रखेगी ली डग नामके एक IT टेक्निसियन के साथ फार्मिसी के चाबी ढूने निकलता है और इस दोरान ली को अपना भाई मिलता है जो जॉंबी बन चुका है और अपने भाई को इस हाल में देखकर ली एजियूम करता है कि मा और पिताजी को बचाने की कोशिस में उसका भाई जॉं लोग कर फार्मिसी के अंदर जाता है लेकिन तभी वहाँ एलाम एक्टिवेट हो जाता है जिस वज़े से पूरे एरिया के जॉंबी उनके तरफ बढ़ने लगते हैं और लीली के पीता को मेडिसिन देने के बाद वो मेडिकल स्टोर से भागते हैं लेकिन वो चारो तरफ स जॉंबी से घिर चुके हैं और इस दोरान हम या तो डग को बचा सकते हैं या फिर कार्ली और इस डिसीजन के हिसाब से आगे की जर्णी में या तो डग हमारे साथ होगा या कार्ली दोनों में से किसी एक को बचाने के बाद पूरा ग्रूप स्टोर से भागने में कामयाब होता है ग्रूप सेल्टर की तलास में मोटेल की तरफ बढ़ते हैं और मोटेल पहुंचकर ग्लैन ग्रूप से अलग होकर अपने दोस्तों की मदद करने एटलांटा सिटी लॉट जाता है जहां उसके दोस्त जॉंबीज के बीच फसे हैं सेल्टर खाना और पानी मिलने की वज़े से पूरा ग्रूप राहत की सांस लेता है मोटेल में तीन महिने सर्वाइव करने के बाद अब ली और उसके ग्रूप का खाना और बाकी रिसोर्स खतम होने की कागार पर है और इन तीन महिनों में ली के ग्रूप ने मार्क नाम के एक आदमी को रेस्क्यू किया जो US Air Force में Supply Runner का काम करता था और लिली ने मार्क को ग्रूप में सामिल किया क्योंकि US Air Force में Supply Runner के पोस्ट पे होने की वज़े से मार्क के पास खाना और बाकी Eatables आटेम का एक्सेस था जिसके मदद से वो कुछ म महिने बाद मार्क का Food Supply खतम हो चुका है और इस वज़े से खाने की तलास में ली और मार्क हंटिंग के लिए निकलते हैं लेकिन अचानक उन्हें जंगल में चिलाने की आवाद सुनाए देती है और आगे बढ़ने पर ली और मार्क बैन और ट्रेविस नाम के दो स्कूल स साथ देविड नाम के एक टीचर को देखते हैं और यहां देविड का एक पैर बेर ट्रेप में फस्ट चुका है ली और उसके साथ ही डेविड की मदद करने की कोशिस करते हैं लेकिन इतने में वहां जॉंबी जा जाते हैं ली ट्रेप के चैन को अपने कुलाडी से काम रहती है और मजबूरन ली को डेविड का एक पैर काटना पड़ता है सब अपनी जान बचा कर भागते हैं लेकिन ट्रेविस जॉंबीस के हातों मारा जाता है और बाकी बचे लोग ली के हाइड आउट मोटेल पहुंसते हैं जहां ली और मार्क के साथ कुछ अंजान ल पाना और मुस्किल होगा लेकिन तभी जॉंबी बन चुका डेविड केनी की वाइफ कजा पर हमला कर देता है लेकिन यहां अजीब बात यह है कि डेविड जॉंबी के दुआरा बिटन था ही नहीं तो फिर वो जॉंबी में कैसे बदला और इस बात को समझाते हुए बैन बात आता है कि सिर्फ काटे जाने से कोई जॉंबी में नहीं बदलता यहां किसी भी इंसान की मौत होने पर वो दुबारा वुकर के रूप में पैदा हो जाते हैं यहां सब पहले से ही जॉंबी वाइरस से infected हैं इसका मतलब किसी भी इंसान की मौत होने पर जॉंबी मौट अपने आप ट्रिगर हो जाता है, चाहे उस इंसान की मौत, जॉंबी के दुआरा काटे जाने से हुई हो, या फिर किसी और वज़े से, इत मींस, चाहे मौत की वज़ा कुछ भी हो, मरने वाला इंसान, जॉंबी बन जाएगा, और इस बात को जानकर, सब डर जाते हैं, और जॉंबी सको मरने का तरीका है, कि उनके सर पर वार किया जाए, और यहां डिविड जॉंबी में इसलिए बदला, क्योंकि उसका पैर काटने की वज़े से, उसके सरीर से काफे खुन भै गया था, जिस वज़े से उसकी मौत हो गई, और वो भी एक जॉंबी बन गया, कुछ देर बाद, एंड्रियू जोन्स और डैनी जोन्स नाम की दो भाई, ली के हाइड आउट के पास आते हैं, जो जोन्स फेमिली को बिलोंग करते हैं, यहां एंड्रियू और डैनी बताते हैं, कि वो भी बाकी लोगों की तरह सर्वाइवर हैं, और वो पास के फार्म से आये हैं, और दोनों भाई पैट्रोल की तलास में हैं, जिससे वो जनरेटर को पावर देते हैं, और generator की मदद से वो उनके hideout के electric fans को power देते हैं ताकि वो zombies से बचे रहे हैं यहां Andrew और Danny पेटरोल के बदले ली के group को food supply देने की बात करते हैं ली और ली का group इस offer को accept कर लेता है और वाकाई में दोनों भाई के पास काफी food supply है यह देखने ली और उसके कुछ group members दोनों भाई के साथ उनके farm चलते हैं और रास्ते में लुटेरो से चुपते हुए वो farm पहुंसते हैं जहां ली दोनों भाई की मा Brenda Jones से मिलता है Brenda, ली और उसके सारे group members के लिए food और shelter देने की बात करती है और सबकुछ एकदम सही लग रहा है और farm को देखकर लगता है कि यहां कुछ हुआ ही नहीं और Danny बताता है कि यह सब उनके electric fans की वज़े से मुमकिन हो पाया सबकुछ ठीक होने की वज़े से काडली, बैन की साथ बाकी members को यहां लाने motel लोट जाती है लेकिन इस दोरान कुछ लोटेरे ली और मार्क पर हमला कर देते हैं और एक arrow मार्क के कंधे पर लगता है दोनों अपनी जान बचा कर farm की तरफ बढ़ते हैं और तभी ली के बाकी group members farm पहुंसते हैं सिवाए काडली और बैन के जो motel की देखरे करने वहीं पर रुख गए हैं यहां ली और उसके group को पता चलता है कि जोन्स फैमिली ने लोटेरो से deal किया है जिसके बारे में उन्होंने ली और ली के group members को नहीं बताया और deal के हिसाब से जोन्स फैमिली लोटेरो को खाना देते रहेंगे और बदले में लोटेरे जोन्स फैमिली पर हमला नहीं करेंगे और इस बात की वज़े से ली और उसके group को लगता है कि ये जगा safe नहीं है Brenda, Mark का medical treatment करने उससे घर के अंदर ले जाती है और लोटेरो से बदला लेने ली डैनी के साथ लोटेरो के कैम पहुंसता है यहां उनका सामना लोटेरो के वज़ाए जोलीनी नाम के एक औरत से होता है जो जोन्स फैमिली से जुड़ा एक mysterious secret रिवील करने वाली थी लेकिन इससे पहले डैनी उस औरत को सूट कर देता है यहां ली को जोलीनी का वीडियो recorder मिलता है जिसके बैटरी डैड हो चुकी है और कैम से वापस लोटने पर कैनी ली को बताता है यहां कुछ गरबढ है और कुछ है जो जोन्स फैमिली उनसे चुपा रहे है डिनर से पहले ली फार्म के backyard में एक butcher room देखता है जहां कई नुकीले औजार और चारो तरफ खून फैला हुआ है डैनी ली को डिनर के लिए बुलाता है और यहां डिनर टेबल पर सब प्रेजन्ट हैं सिवाए मार्क के ली हाथ धोने के बहाने से मार्क को ढूनता है जहां ली एक hidden room discover करता है ली देखता है उस hidden room के अंदर मार्क जखमी हालत में है और उसका दोनों पैर काट लिया गया है मार्क ली से डिनर खाने को मना करता है क्योंकि डिनर में उसी का पैर बना है मार्क ली को बताता है कि जोन्स फेमिली कैनिबल्स हैं जो इंसानों का मास्क खाते हैं यहां जोन्स फेमिली इंसानों को जान से नहीं मारते थे ताकि सरीर ना सड़े और वो इंसानों को जिन्दा रखते थे ताकि हर रोज वो ताजा इंसानों का मास्क खा सके और गाइज जिस बेर ट्रेप में डेविड फसा था उस ट्रेप को डैनी और एंड्रिव ने ही लगाया था ली टुरंट डाउन स्टेर्ज जाकर सबको खाना खाने से रोकता है और अब जोन्स फेमिली की सच्चाई सबके सामने आ चुकी है और गन पॉइंट पर डैनी और एंड्रिव ग्रूप मेंबर को एक दूसरे से अलग कर देते हैं जहां ली, कैनी, ली, लेरी और जाते हैं और कजा और उसका बेटा डग घर में ब्रेंडा के साथ हैं फ्रीजर में बंद होने के दोरान लेरी को हर्ट अटेक आ जाता है और इससे पहले लेरी वाकर में बदले कैनी लेरी का सर कुचल के उसे जान से मार देता है ली किसी तरह क्लेमेंटाइन की मदद से फ् तो मारी जाती है जोन्स की फैमिली में अब सिर्फ एंड्रियू जिन्दा बचा है और ली और उसका ग्रूप फार्म छोड़ कर आगे बढ़ते हैं और एंड्रियू को उसके हाल पर छोड़ जाते हैं और इस दोरान इलेक्ट्रिक जेनरेटर काम करना बंद कर देता है जिस वज़े से जोंबीस असानी से फार्म के अंदर आ जाते हैं रास्ते में ली और उसके ग्रूप को एक कार मिलता है जिसमें धेर सारा खाना और सप्लाई रखा है और फूड सप्लाई के साथ ली को कार में कुछ बैटरीज मिलती हैं जिसे जोलीनी के वीडियो रेकोरडर में लगा कर ली देगता है कि जोलीनी बहुत पहले से उन पर नज़र रख रही थी और जोलीनी को कलेमेंटाइन की फिकर थी और जोलिनी को पता था कि जब तक जोन्स फेमिली लुटेरों से डिल करते रहेंगे तब तक ली का गृप सेफ रहेगा जोन्स फेमिली का खात्मा होने के बाद लुटेरों का एटेंशन ली के गृप पर है और इस दोरान कैनी ने एक ट्रक को रिपेर किया है जिसकी मदद से वो लूटेरों से दूर भाग सकते हैं लेकिन लीली कैनी के इस प्लैन से डिसाधरी करती है क्यूंकि उनके गुरूप में से कोई है जो लूटेरों से मिला हुआ है जो चोरे चुपके लूटेरों को मेडिसन पहुँचा रहा है और लिली उस सक्स का पता लगाना चाती है लेकिन इससे पहले वो ये पता लगा पाते लुटेरे उन पर हमला कर देते हैं और गन सोट की आवाद से वहाँ कई सारे जॉंबीज आ जाते हैं जिस वज़े से ग्रूप को फूड सप्लाई और मेडिसेन पीछे छोड़ कर कैनी के दुरार रिपेर किये गए ट्रक में भागना पड़ता है यहाँ लिली कसक काली और बैन दोनों पर है और लिली के हिसाब से काली और बैन में से कोई एक लुटेरों से मिला हुआ था और इस बहस के दौरान कैनी और काजा ली को बताते हैं कि मोटेल से भागने के दोरान डग जॉंबी के द्वारा काट लिया गया था और इस बीच ट्रक के नीचे एक जॉंबी फस जाता है जिस वज़े से कैनी को बीच रास्ते में ट्रक रोकना पड़ता है और यहां लीली काफी गुस्से में है और वो बैन और का कि हमने एपिसोड वन में किसे बचाया लिली के इस एक्षन से पूरा ग्रूप खासका ली और कैनी लीली के उपर काफी गुस्से में है और यहां ली के पास दो चोईस है या तो वो लीली को अकेले छोड़कर आगे बढ़ सकते हैं या फिर वो लीली को अपने साथ ले जा सकते हैं जहां वो बाद में ये डिसाइड करेंगे कि लीली के साथ क्या किया जाए अगर हम लीली को अकेले छोड़कर आगे बढ़ते हैं तो रास्ते में आगे जाकर हमें एक ट्रेन मिलता है जिस से आगे जाने का रास्ता ब्लॉक है और ट्रेन के अंदर ली को चार्ली न जिसकी वज़े से आगे का रास्ता ब्लॉक है और सब ट्रक से उतर कर ट्रेन की तरफ जाते हैं सिवाई लीली के और मुका देखकर लीली ट्रक लेकर भाग जाती है और इसके बाद बाकी सब पहले जैसा होता है ली ट्रेन के अंदर जाता है जहां उसे चारली नम का एक सर्व मिलता है और Kenny train को start करने का तरीका ढूंटा है लकिली train अब भी working condition में है और train को successfully start करने के बाद पूरा group सावाना के लिए निकलता है और इस दोरान duck की हालत और बिगरती जा रही है और ली कैनी से ट्रेन रोक कर उसके बेटे डग के इस कंडिसन से उसे डील करने बोलता है यहां Kenny और काजा डग को जॉंबी में बदलता नहीं देखना चाहते इसलिए वो डग को जान से मारने की सोचते हैं लेकिन Kenny और काजा दोनों में से कोई भी अपने बेटे को मारने की हिम्मत नहीं जुटा पाते कुछ देर बाद काजा डग को सूट करने ग्रूप मेंबर से कुछ दूर जंगल के अंदर जाती है लेकिन आखरी पलों में ली और कैनी रियलाइज करते हैं कि काजा ने डग को सूट करने के वज़ाए खुद को ही सूट कर लिया यहां काजा अपने बेटे को सूट करने की हिम्मत नहीं जुटा पाई और उसने सूसाइट कर लिया जिस वज़े से ली और कैनी में से किसी एक को डग को सूट करना पड़ता है और यह डिपेंड करता है प्लेयर के चोईस पर और इस इमोशनल मोमे के बाद गुरुप सवाना के लिए निकलते हैं रास्ते में चार्ली ली को एडवाइस देता है कि उसे क्लेमेंटैन को गन चलाना सिखाना चाहिए इन केस फ्यूचर में ली को कुछ हुआ तो क्लेमेंटैन अपने प्रोटेक्शन खुद कर पाए और चार्ली की एडवाइस मानते हुए ली कलेमेंटैन को गन चलाना सिखाता है और उसके बाल चोटे कर देता है और इस दोरान बैन रिविल करता है कि एसल में अंजान सक्स वो खुद था जो चोरी छुपके लुटेरों को सप्लाई दिया करता था ताकि लुटेरे उन्हें परिसान ना करें और कार् और वैसे भी उनके ग्रुप में अब कुछ ही मेंबर बचे हैं इसलिए ली बैन को छोड़ देता है आगे चलके उन्हें ट्रेन रोकने पड़ती है क्योंकि एक ट्रक की वज़े से उनका रास्ता ब्लोग है वो चाहे तो ट्रक को चीरते हुए आगे बढ़ सकते हैं लेकिन ट्रक पेट्रोल ये डीजल से भरा है जिस वज़े से उन्हें रुकना पड़ता है और इस दोरान ली के ग्रुप को ओमीड और क्रिष्टा नाम का एक कपल मिलता है जिसकी मदद से वो ट्रक को अपने रास्ते से हटा कर सवाना की तरफ अपनी जर्णी कंटीनू करते हैं ल परेंली दूसरे वाकी-टोकी के पेर से सिगनल कैच करता है जो ली और कैनी के हिसाब से खरब हो चुका था लेकिन सप्राइजिंगली वाकी-टोकी का दूसरे पियर भी काम कर रहा है और दूसरी सैट से एक आदमी बोलता है कि कलेमेंटान के पेरेंस उसके पास हैं और उस अंजान सक्स को क्लेमेंटाइन के सारे हालात के बारे में पता है जैसे कि क्लेमेंटाइन सवाना की तरफ बढ़ रही है और उसके साथ ली नाम का एक आदमी भी है ली का ग्रूप सवाना पहुँच चुका है लेकिन इस दोरान एक अंजान आदमी टाउन के चर्च का बेल बजा कर भाग जाता है और चर्च के बेल की आवाज सुनकर जॉम्बीज ली के ग्रूप के पीछे पर जाते हैं पूरा ग्रूप अपनी जान बचा कर भागता है जहां चार्ली क्लेमेंटाइन को बचाते हुए पूरे ग्रूप को आगे बढ़ने बोलता है और खुद पीछे रहकर जॉम्बीज का सामना करता है सिवाए चार्ली के पूरा ग्रूप भागते हुए एक मैंसन तक पहुंसते हैं जहां फिलाल वो जॉम्बी से सीफ हैं यहां ली, कैनी और क्रिष्टा इस बात से सर्प्राइज हैं कि वो इंसान कौन था जिसने चर्च के बैल को बजाया और वो अंजान सक्स कौन है जो वाकी टॉकी के थुरू उनसे बाते करता है इस दोरान मैंसन के अंदर कैनी को एक वाकर मिलता है जो दिखने में काफी हद तक डग की तरह है जिसे देखकर कैनी को अपना बेटा याद आता है ली उस वाकर को मार कर मैंसन के बैक याड में दफना देता है जहां ली नोटिस करता है कि एक अंजान आदमी उस पर नज़र रख रहा है लेकिन इस से पहले ली उस आदमी को अच्छे से स्पॉट कर पाता वो आदमी भाग जाता है अगली सुभा ली और कैनी बोट की तलास में रीवर की तरह बढ़ते हैं ताकि वो बोट की मदद से वाकर से दूर किसी सेफ जगा जा सकें वाटर फ्रंट पहुंसने पर वो देखते हैं कि सारी बोट डूप चुकी है और कई बोट के इंजन गायब हैं और इस दोरान दोनों का सामना मॉली नाम के एक लड़की से होता है यहां मॉली बताती है कि कहीं भी जाने से पहले वो चर्च का बैल बजा देती है ताकि सारे वाकर्स एक जगा इखटा हो जाएं और वो सप्लाई या फूट की तलास में कहीं भी असानी से आ जा सके और मॉली ली और कैनी को क्रोफर्ड नाम के एक ग्रूप के बारे में आगा करती है और यहां क्रोफर्ड एक ऐसा ग्रूप है जो अपने सेफटी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और वो अपने सेफटी इनसे और करने के लिए किसी दूसरे की जान लेने से नहीं हिच की चाते और Crawford Group में ना कोई बच्चा है और ना कोई बुढ़ा और यहां Molly से पहली बार interaction होने पर Kenny से गोली चल जाती है जिस वज़े से वहां zombies आने लगते हैं और इस दोरान ली Kenny Clementine और Molly से अलग हो जाता है और अपनी जान बचाते हुए ली सीवर के रास्ते भाग जाता है और यहां ली की मुलाकात कुछ Cancer Survivors से होता है जो Crawford Group से बचने के लिए यहां चुपे थे यहां ली का interaction Vernon और Bree से होता है और Vernon पेसे से एक डॉक्टर है और वो अकेला डॉक्टर है जो इस Group की देखरेक करता है ली वर्णन को बताता है कि वो यहां कैसे पहुचा और वो अपने Group के साथ Reunite होना चाता है लेकिन सीवर का रास्ता भूल-भूलईया की तरह है और ली को कोई आइडिया नहीं है कि वो अपने Group के पास वापस कैसे लोटे लेकिन यहां Vernon को सीवर के हर एक रास्ते के बारे में पता है और इसलिए Vernon ली की मदद करने की सोचता है ली वर्णन के साथ घ करने बोलता है क्योंकि उमीद की तब्यद बिगरती जा रही है और इस दोरान ली देखता है कि बोट ना मिलने की वज़े से कैनी उमीद खोच चुका है और उसे लगता है कि अब वो वाकर्स और क्रॉफ़र्ट के बीच फस चुके हैं और उनका बचपाना मुस्किल है और ली और क्लेमेंटैन को एक बोट मिलता है लेकिन यहां बोट आट ओफ फ्यूल है और बोट की बैटरी डेड हो चुकी है जिस वज़े से पूरा ग्रूप रात के टाइम वर्नन और ब्री के साथ क्रॉफ़र्ट के हाइड आउट से जरूरी सप्लाय चुराने का प्लैन बना जाती है हाइड आउट पहुंचकर ग्रूप देखता है कि वकर्स के दुआरा क्रॉफ़र्ट पर हमला हुआ है और क्रॉफ़र्ट के ज़्यदातर लोग मारे जा चुके हैं ली और उसका ग्रूप वकर्स से चुपते हुए पास के स्कूल में चुप जाते हैं जहां ग्रू लोगन नाम के एक डॉक्टर को सेक्स्वल प्लेजर दिया करती थी और सेक्स्वल फेवर के बदले मॉली डॉक्टर से अपनी डियबेटिक सिस्टर के लिए मेडिसिन लिया करती थी फ्यूल बैटरी और मेडिसिल हासिल करने के बाद पूरा ग्रूप स्कूल से भागता है और इस दोरान बैन केनी के सामने कनफेस करता है कि वही वो अंजान सक्स है जो लुटेरो को सप्लाइ पहुचाया करता था और कजा और डग के मौत के पीछे कहीं न कहीं इंडिरेक्ली बैन का ही हाथ है और इस वजे से केनी बैन पर काफी गुसा होता है और उनके आपस के बह का जवाब ना देते हुए बात पलट देता है और वर्नन उमीद को मेडिसिन देता है जिससे अब उमीद की तब्यद और इंफेक्शन ठीक होने लगा है और अब पूरा ग्रूप बोट के जरिये यहां से निकलने का प्लैन बनाता है और इस दोरान वर्नन ली को ओफर देत है कि ली चाहें तो वो क्लेमेंटाइन को उसके पास छोड़ सकता है जहां क्लेमेंटाइन वर्नन और बाकी कैंसर सर्वाइवर्स के साथ सेफ रहीगी ली वर्नन के इस ओफर को ठुकड़ा देता है और मॉली ग्रूप से अलग होकर ली को अलविदा कहते हुए अपने पुजर रखते हुए उसके पास बैटता है लेकिन ली की आंख लग जाती है और अगली सुभा जब ली को होसाता है तो वो देखता है कलेमेंटाइन मिसिंग है और कलेमेंटाइन का हैट और वाकेटोकी घर के बाहर जमीन पर पड़ा है Clementine को ढूनने की कोशिस में एक walker Lee के हाथ पर काट लेता है और यहां Lee अपने teammates को बताता है कि वो zombie की द्वारा beaten है या फिर वो इस बात को चुपा सकता है और यह सब depend होता है player की choice पर Lee को Clementine की figure होती है और पूरा group Clementine को ढूनने में Lee की मदद करने की सोचता है यहां Lee का पहला सक Vernon पर जाता है क्योंकि पिछली रात Vernon Lee से Clementine को उसके पास छोड़ जाने की बात कर रहा था लेकिन Vernon के hideout पहुंसने पर वो देखते हैं कि supply के साथ सारे लोग वहाँ से गायब हैं और hideout पूरी तरह खाली है और इस दोरान Clementine का walkie talkie signal पकरता है जहां call पे Clementine के साथ एक अंजान आदमी की आवाँ सुने देती है और वो अंजान आदमी Lee को बताता है कि वो Vernon नहीं है और Clementine उसी के पास है और इस दोरान Lee बेहोस हो जाता है और group के सारे लोग decide करते हैं कि वो Lee का infected हाथ काट देंगे और ऐसा करने से हो सकता है Lee zombie infection से बच जाए हालाक ही कोई sure नहीं है कि उनका ये plan काम करेगा या नहीं लेकिन Lee risk उठाने को तयार है क्रिष्टा ली का हाथ काट देती है और इस प्रोसेस में Lee बेहोस हो जाता है ली के होस आने पर पूरा group Clementine को ढूने निकलता है जहां mansion पहुंचने पर वो देखते हैं कि Vernon का group उनकी boat चुरा कर वहाँ से जा चुके हैं और यहां Ben और Kenny के बीच बहत सुरू हो जाती है और उन दोनों की बीच हुए लड़ाई के सोर की वज़े से zombies उनकी तरफ attract होकर उन पर हमला कर देते हैं और पूरा group अपनी जान बचाते हुए अपने आपको mansion में बंद कर लेते हैं यहां एक बर फिर walkie talkie पे ली को क्लेमेंटाइन की आवाज आती है और ली को पता चलता है कि क्लेमेंटाइन Mars House Hotel में है जहां क्लेमेंटाइन के parents रुके हुए थे ली और ली का group किसी थरा mansion से निकल कर आगे बढ़ते हैं जहां रास्ते में बैलकोनी से चलंग लगाते हुए बैन नीचे गिर जाता है और एक लोहे का सरिया उसके सरीर के आरपार हो जाता है और बैन के चिलाने की आवाद से जॉंबीज वहां आ जाते हैं और कैनी पीछे रुक कर ली को आगे बढ़ने बोलता है जहां कैनी आखरी गोली बैन को मार कर उसे दर्द से आजात कर देता है और खुद जॉंबी के द्वारा मारा जाता है और अब ग्रुप में सिर्फ तीन लोग बचे हैं उमीद, क्रिष्टा और ली जहां रास्ते में ली उमीद और क्रिष्टा से अलग हो जाता है और ली जॉंबीज को मारते हुए अकेले मार्स हाउस होटेल पहुंचता है जहां ली का सामना क्लेमेंटाइन के किडनेपर से होता है यहां किडनेपर ने क्लेमेंटाइन को अपने साथ सही सलामत रखा था किदने पर बताता है कि ली के ग्रूप को जंगल में फूट और सप्लाई से भरा हुआ जो कार मिला था असल में वो कार उसी किदने पर और उसकी फैमिली का था किदने पर बताता है कि हंटिंग के दोरान जंगल में उसका बेटा खो गया था और अपने बेटे की तलास करने वो अपनी वाइफ के साथ जंगल गया था लेकिन बहुत ढूनने पर भी उन्हें उनका बेटा नहीं मिला और जंगल से वापस आने पर उन्होंने देखा कि उनकी कार और सारा फूट और सप्लाई गायब है जिसे ली के ग्रूप ने ले लिया और इस दोरान क्लेमेंटाइन किसी तरह उस रूम से निकलती है जहां किडनेपर ने उससे लॉक किया था और सही मौका देखकर क्लेमेंटाइन किडनेपर को सूट कर देती है और अब ली और क्लेमेंटाइन रियूनेट हो चुके हैं लेकिन तभी वहाँ एक जॉम्बी आ जो ली को इगनोर करते हुए क्लेमेंटाइन की तरफ बढ़ता है और ऐसा इसलिए हुआ क्यूकि ली जॉम्बी के खुन से लदपत है जिसकी वज़े से ली एक जॉम्बी की तरह स्मेल कर रहा है ये देखकर ली क्लेमेंटाइन की बौडी पर जॉम्बी बलड लगा देत और दोनों जॉंबी के बीच में से होते हुए आगे बढ़ते हैं जहां रास्ते में क्लेमेंटाइन को उसकी मा दिखती है जो एक जॉंबी में बदल चुकी है और इस दोरान ली बेहोस हो जाता है और क्लेमेंटाइन ली को एक स्टोरेज फेसिलिटी के अंदर खीच कर लाती है यहां ली क्लेमेंटाइन को बताता है कि वो जॉंबी के द्वारा काट लिया गया है और आगे का सफर क्लेमेंटाइन को अकेले पूरा करना होगा क्योंकि ली का सरीर अब पूरी तरह जवाब दे चुका है ली क्लेमेंटाइन से उसे हतकड़ी लगाने बोलता है इन केस अगर ली जॉंबी में बदला तो क्लेमेंटाइन सेफ रहे क्लेमेंटाइन ली को इस हाल में देखकर बहुत दुखी है क्योंकि वो सब कुछ खोच चुकी है और बस एक ली ही था जो उसके करीब था लेकिन अब वो भी एक वाकर में बदल रहा है ली क्लेमेंटाइन से आगे बढ़ने बोलता है और क्लेमेंटाइन आगे बढ़ने से पहले या तो ली को सूट कर सकती है या फिर ली को उसके हाल पर छोड़कर आगे बढ़ सकती है लेकिन दोनों ही केस में ली की मौत तैय है क्लेमेंटाइन अब अकेली है और बहुत दूर तक चलने के बाद ठक कर कुछ देर के लिए रुकती है जहाँ क्लेमेंटाइन को दूर कुछ लोग दिखाई देते हैं और इसी के साथ दा वाकिंग डेड सीजन वन की स्टोरी यहीं खतम होती है और गाइज मैं इस वीडियो पे 5K लाइक्स का टारगेट रखता हूँ और अगर 5K लाइक्स का टारगेट एक वीक में पूरा हुआ तो मैं दा वाकिंग डेड सीरीज के बाकी सीजन जल से जल एक्स्प्लेइन करूँगा और हाँ हमें इस गेमें ये नहीं बताया गया के लोग जॉंबी वाइरस से कैसे इनफेक्ट हुए और यहाँ वाइरस आउटब्रेक का रीजन अन्नोन है और हमें ये भी नहीं बताया गया कि ट्रक चुराने के बाद लिली का क्या हुआ और ओमीड और कृष्टा अब कहां और किस हाल में है इसी के साथ ये वीडियो यहीं खतम होती है और अगर आप सबको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कीजिए और कमेंट करके बताये कि ली के मरने पर कितने लोगों को दुख हुआ और अगर आप सब चैनल पर नए हैं तो प्लीज सस्क्राइब सो गाइज कीप वाचिंग कीप सपोर्टिंग सिरीज एक्स आम आउट